Hello everyone, welcome to Study Ican the part of Unacademy. दोस्तों आज हम लोग करेंगे विश्व तथा भारत के भूगोल के Best MCQs और ये आपके MPPSC pre, MP police constable, SSC, railway जैसे जितने भी एग्जाम होते हैं, जहाँ भी क्वेश्चंस आते हैं आपके भूगोल के, ज्योग्राफी के, वहाँ सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी हो जाएगा। तो एंड तक आप ज़रूर देखते रहें। और आज हम इसका पार्ट थ्री कर रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। तो देखिए पिछली क्वेश्चन, अ, क्लास तक हम लोग दोस्तों बीस क्वेश्चन कर चुके हैं, आज क्वेश्चन नंबर इक्कीस कर रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन एक तारा है? तो यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए, इनमें से आपको बताना है कौन एक तारा है। तो देखिए मैक्सिमम स्टूडेंट्स यहाँ पर कंफ्यूज होते होंगे, लेकिन आपको याद रखना है कि सूर्य भी एक प्रकार के तारे की कैटेगरी में आता है, स्टार की कैटेगरी में आता है। तो सूर्य एक प्रकार का क्या है? तारा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, सूर्य प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? देखिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपको इसका टाइमिंग याद रखना है, ठीक है। सूर्य प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितना, उम, टाइम लेता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आप लोगों को याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस, सूर्य से, सूर्य के बराबर सबसे दूर कौन सा ग्रह है? सूर्य के सबसे दूर कौन सा ग्रह है? ये है आपका एक्चुअल क्वेश्चन। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, वरुण ग्रह। सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह है? वरुण ग्रह, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? तो सूर्य के सबसे निकट है आपका बुध ग्रह। बुध ग्रह सबसे निकट होता है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है आपका। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ चलते हैं। किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं? तो देखिए कौन से ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं, तो ये आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बुध ग्रह में, ठीक है। बुध ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, बुध सूर्य का एक चमक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? माफ़ी चाहूँगा, बुध सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो बात हो रही है यहाँ पर बुध ग्रह की, और ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है तो कितने दिनों में लगा सकता है? तो सूर्य के बहुत करीब है, नॉर्मल सी बात है, हमारी पृथ्वी को लगता है तीन सौ पैंसठ दिन सूर्य का एक चक्कर लगाने में, ठीक है, एक साल पूरा होता है। लेकिन बुध ग्रह को लगता है मात्र अट्ठासी डे, कितना? अट्ठासी डेज लगता है। ये आपका आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, सौरमंडल का अत्यधिक तीव्र ग्रह कौन सा है? तो सबसे फास्ट ग्रह कौन सा है सौरमंडल का? ये हो जाएगा आपका बुध ग्रह, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बुध ग्रह बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, कौन से ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? और आप लोग चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए इसी प्रकार की सभी वीडियो को पाने के लिए। चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, दो ग्रह जिसके उपग्रह नहीं है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ऐसे दो ग्रह हैं जो ब्रह्मांड में जिसके कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह और बुध ग्रह के कोई भी उपग्रह नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस ग्रह को शाम का तारा कहा जाता है? काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर का, इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। किस ग्रह को शाम का तारा कहा जाता है? तो थर्टी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शुक्र ग्रह को कहा जाता है। आप सभी को बताऊंगा कि ये ग्रह जो है आपको शाम के समय ही दिखने लगता है और दिन में भी कभी-कभी ये दिखता है शुक्र ग्रह। आप लोग कभी नोटिस नहीं किया होगा, बट ये ग्रह आपको शाम का तारा कहलाता है, याद रखना है। इसके अलावा मैं आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी बताना चाहूँगा, आपको Unacademy के बारे में बताना चाहूँगा। दोस्तों Unacademy आप लोगों के लिए लेकर आया है Free Plan के साथ साथ प्लस बैचेस भी। जी हाँ दोस्तों, प्लस बैचेस में आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, जिनमें अगर हम बात करें कि यहाँ पर आप अपने फेवरेट एजुकेटर के साथ पढ़ सकते हैं। इसी के साथ आप लोग यहाँ पर आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं और साथ में डाउट क्लियर सेशंस भी यहाँ पर आपको मिलता है। इसी के साथ साथ आप लोग जो है रिकॉर्डेड वीडियोस को आप लोग ऑफलाइन भी सेव कर सकते हैं बाद में देखने के लिए। बाकी इंटरेक्शन के लिए आप लोगों को पूल कमेंट वगैरह भी आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं, क्विजेज वगैरह भी मिल जाते हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। और आप लोगों के जो भी टीचर्स के साथ आप पढ़ रहे होते हैं उनके स्पेशल नोट्स प्लस उनके द्वारा आप लोग डाउट क्लियर सेशंस भी मिल जाते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर आप Free Plan से पढ़ना चाहते हैं तो फ्री रिवीजन कैंप है आप लोगों के लिए MPPSC प्रीलिम 2020। ये वाला जो प्लान है आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री है, आप इसके द्वारा भी पढ़ सकते हैं। ये 5 मार्च से स्टार्ट हो चुका है, 31 मार्च तक रहेगा एवरी सैटरडे संडे को। इसके अलावा अगर आप लोग प्लस बैचेस लेना चाहते हैं तो प्लस बैचेस लेने के लिए आप लोगों के लिए है एक स्पेशल स्कॉलरशिप टेस्ट। इस स्कॉलरशिप टेस्ट का फ़ायदा ये रहेगा कि आपको यहाँ पर 50% आपको डिस्काउंट मिलेगा आपको फीस में। जो भी आप एक महीने से ज़्यादा का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको सीधे सीधे 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस स्कॉलरशिप टेस्ट को आप लोग ज़रूर अटेंड कीजिए, यहाँ से आपको बहुत सारे फ़ायदे मिल, मिलने वाले हैं। 100 टॉप रैंकर को यहाँ पर जो है ये फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्री मॉक टेस्ट भी आप लोगों के लिए चल रहे हैं, MP police constable, sub inspector जैसे एग्जाम्स के लिए भी आप लोगों को ये फ्री में मॉक टेस्ट भी मिल रहे हैं, तो आप इसको भी अटेंड कीजिए। और इसका समय रहता है सुबह 10 से 12 बजे के बीच में और शाम को इसको एनालाइज भी कराया जाता है छः बजे से लेकर 8 बजे के बीच में। इसके अलावा अगर हम बात करें Unacademy आप लोगों के लिए daily MP G K free test series लेकर आया है जो कि MPPSC प्रीलिम के लिए है। 30 क्वेश्चन 30 मिनट और 30 दिन तक लगातार रहेंगे और इसमें भी टॉप 3 रैंकर होल्डर को मिलेंगे यहाँ पर फर्स्ट प्राइज़, सेकंड प्राइज़ और थर्ड प्राइज़ विनर को इस तरह से यहाँ पर 30% डिस्काउंट रहेगा। फर्स्ट प्राइज़ को, सेकंड प्राइज़ को 20% और थर्ड प्राइज़ को 15% डिस्काउंट मिलेगा आप जो भी कोर्सेज खरीदते हैं उसमें। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा कुछ प्लस बैचेस हैं जो कि आपको हाल ही में अनाउंस किए गए हैं। फाउंडेशन बैच कोर्स है जो कि 8 महीने का फाउंडेशन बैच कोर्स है, MPPSC प्री मेंस दोनों के लिए, और साथ में आपको यहाँ पर आंसर राइटिंग भी करवाई जाएगी, आंसर राइटिंग की भी तैयारी करवाई जाएगी। इंग्लिश मीडियम का बैच है और ये 24 मार्च से स्टार्ट हो चुका है, तो अभी भी आपके पास मौका है, आप इसको जल्दी से ज्वाइन कीजिए। एमपी के top educator Jagan Mohan sir, Manish sir, Hari Singh sir, Mukesh sir, Varun sir और अमित शुक्ला सर जैसे आपको यहाँ पर टॉप एजुकेटर के साथ पढ़ने का मौका भी मिलेगा।
एक और बैच है आप लोगों के लिए लक्ष्य MP SI के लिए। ये तीन महीने का फाउंडेशन बैच कोर्स है जिसमें आपको एसआई की तैयारी फुल करा दी जाएगी और ये 26 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तो आप इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। बहुत ही शानदार मौका है आप लोगों के लिए और एमपी के टॉप एजुकेटर के साथ पढ़ने का मौका भी मिलेगा। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ आने वाले बैचेस हैं आपके सामने, देख सकते हैं अपकमिंग बैचेस, और ये बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो सारे बैचेस आपको मिल जाते हैं प्लस में। और इसके अलावा नए फीचर्स आए हैं Unacademy के, जिसके अंतर्गत आपको लाइव क्विजेस भी अटेंड कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको ज्वाइन क्विज करना है, तो आपको लाइव क्विजेस भी मिल जाएंगे। और आप लोगों के लिए और भी शानदार फीचर्स हैं Unacademy के कि प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। इस तरह से आपको यहाँ पर क्लिक करना है और प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आप अटेंड कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें, जो भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं उन लोगों को मिल जाता है यहाँ पर वर्चस्व नाम की मैगजीन, जो कि करंट अफेयर की मैगजीन है। बहुत शानदार यहाँ पर करंट अफेयर कवर कराए जाते हैं, तो आप इसको भी ले सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन वाले स्टूडेंट्स। तो चलिए हम लोग बात करते हैं how to get plus subscription, आपको कैसे लेना है। तो देखिए, प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप Unacademy एप्लीकेशन डाउनलोड करें, अपना गोल सेलेक्ट करें MPPSC Vyapam, और फिर आप एक महीने से लेकर चौबीस महीने तक कितने भी महीने का आप कोर्स परचेज करते हैं तो आपको यहाँ पर देखिए, आप लोग यहाँ पर चूज़ करेंगे अपना कोर्स, और उसके बाद आपको यहाँ पर सीधे सीधे दस परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। उसके लिए आपको हमारा रेफरल कोड यूज़ करना है Study Ican. आप लोग देख लीजिए स्क्रीन पर, ये रेफरल कोड यूज़ करके प्रोसीड टू पे करेंगे तो आपको सीधे सीधे दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और डिस्काउंट के बाद ये जो कीमतें थी ये कम हो गई हैं, देख लीजिए इतने कम में आपको ये मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट की how to attend live class, तो लाइव क्लास भी आप लोग अटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर जाकर इस तरह से लाइव क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पर पीडीएफ नोट्स भी मिल जाते हैं। हर क्लास के नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप पीडीएफ नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी टीचर आपकी क्लास ले रहा होता है, वहाँ पर पूल का सिस्टम भी होता है, आप लोग अपना आंसर दे सकते हैं पूल के माध्यम से, और आपके डाउट्स भी जो भी है डिटेल में पढ़ाया जाता है टीचर्स के द्वारा। और यहाँ पर आप लोग कमेंट करके क्वेश्चंस भी अपने पूछ सकते हैं, जो भी आपको आंसर्स देना है वो भी आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें, आप यहाँ पर अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं, क्वेश्चंस को यहाँ पर टाइप करके भी और अटैच फाइल करके भी आप लोग यहाँ पर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं एमपी के टॉप एजुकेटर के साथ। और डेडिकेटेड डाउट क्लियर सेशन अलग से होता है जो कि लाइव रहता है, यहाँ पर आप अपने टॉप एजुकेटर के साथ डाउट भी क्लियर कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर वीकली मेगा क्विजेज भी होते हैं जो कि आप अटेंड कर सकते हैं इसमें। और आज ही डाउनलोड कीजिए Unacademy application MPPSC Vyapam के सभी एग्जाम्स के लिए। इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद दोस्तों।